इससे टाइम अलोगाज माई नेम इस पुर्णाम तर्ण यो वच्छिंग असल कब रादम बात करने वाले हैं रेंडी ओर्टन ने लोग लोग का यूज किया चले वीडियो शुरू करते हैं नमबर 6 रेंडी ओर्टन लोग लोग डेनियल ब्राइन 16 December 2013 को रेंडी ओर्टन अपनी WWE World Heavyweight Championship को डेनियल ब्राइन के खिलाब डिफेंड करते हैं इस मेच में डेनियल ब्राइन रेंडी ओर्टन को यूज लोग लगाते हैं लेकिन रेंडी ओर्टन बच जाते हैं उसके बाद डेनियल ब्राइन रेंडी ओर्टन को किक लगाने की कोशिज करते हैं लेकिन रेंडी ओर्टन डेनियल ब्राइन को लोग लोग लगा देते हैं नमबर 5 रेंडी ओर्टन लोग लोग जोन शिना साथ साल पहले जब रेंडी ओर्टन ने दो उट बेल्ट जीते थे तब एक लाइव एंड के दुरान रेंडी ओर्टन अपने दुनों टाइटल को जोन सिना के खिलाब डिफेंड करते हैं इस मेच के दुरान जोन सिना एट स्टूड एडजेस्टमेंट लगाने की कोशिश करते हैं लेकिन रेंडी ओर्टन बच जाते हैं और वो जोन सिना को लोग लगा देते हैं नमबर चार रिक फ्लेयर दस अगस 2020 को हुए रोके एपिसोड में केविन ओर्टन और रेंडी ओर्टन का मेच चल रहा था इस match में रेंडी ओर्टन केविन ओमन को और के लगा देते हैं और जब वो इस match को जीत कर जा रहे होते हैं तब रिख फिलेर उन्हें रोक लेते हैं और वो रेंडी ओर्टन की तरिफ करते हैं कहते हैं कि मैं चाहता हूं कि तुम मेरा रिकोर्ड तोड़ कर 17 टाइम वर्ड एवेट चेंपियन बन जाओ इसके बाद रेंडी ओटन फ्लेयर को गले लगा लेते हैं और उन्हें लोब लोगा देते हैं नमबर 3 मनीनदा बैंक 2011 में रेंडी ओटन और क्रिस्टन का WWE वर्ड एवेट चेंपियंशिप के लिए मैच होता है इस मैच में रेंडी ओटन बहुत ज़्यादा गुसे में होते हैं वो क्रिस्टन पर टेक करने वाले होते हैं तब क्रिस्टन उसने थूक देते हैं जिससे उन वो सर्वाइवर सीज में स्मेक डाउन टीम की तरफ से खेलेगा इस मैच में केवी नोवन आ जाते हैं और डिस्ट्रेक्शन का फाइदा ठाकर रेंडी ओटन सेमी जन को लोब लो लगा देते हैं नमबर एक शोन माइकल रेंडी ओटन और शोल माइकल के एक मेच में शोन माइकल रेंडी ओटन को किक लगाने की कोशिश करते हैं लेकिन रेंडी ओटन शोन माइकल को लोब लगा देते हैं गाईज अपनी प्रेडिक्शन कमेंट में बताना ना भूलें आज का वीडियो प पसनती से लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें आपको मार वीडियो कैसा लगा, मैं मिलता आपने नए वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई